हेलो दोस्तों, नमस्कार। एस एम के चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज के दिन का आखिरी वीडियो एंड काफ़ी सारी हम लोग को अपडेट्स और खबरें आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो चलिए थोड़ा सा फास्ट स्पीड रखेंगे इस आखिरी वीडियो का भी। तो चलिए देख लेते हैं अमेरिकन बाजार के हालचाल क्या है। थोड़ा तो डाउन ही नज़र आ रहा है, मैं थोड़ा रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो चलिए सौ पॉइंट की गिरावट नज़र यहाँ पे आ रही है। नैस्डैक की हालत कैसी है, वैसे ही कुछ रहनी चाहिए। डेढ़ परसेंट के आसपास की गिरावट नैस्डैक में देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो ऐसा लग रहा है कि आज के दिन, मतलब रात की बात करें तो अमेरिकन बाजार में लाल निशान में क्लोजिंग यहाँ पे हो सकती है। इन्फोसिस के एडीआर की बात करें दो परसेंट, सवा दो percent down. ICICI bank almost पौने तीन परसेंट से भी ज़्यादा तेज़। विप्रो एडीआर डेढ़ percent almost down. HDFC bank का एडीआर तेज़ी रहने वाला था, बट चलिए वहाँ पे ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस तीन परसेंट की तेज़ी। And what about doctor Reddy's एक परसेंट की तेज़ी दिखा रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो वारे रिन्यूएबल्स की बात करें, लगातार तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल जाती है। कुछ ज़्यादा ही रिटर्न्स दिए स्टॉक ने एंड अगर देखा गया तो बार बार इनके रिटर्न्स के पीछे, मतलब हम कह सकते हैं तेज़ी के पीछे अच्छी खबरें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। जैसे कि हम कह सकते हैं एक और इनको यहाँ पे 980 मेगावाट का हम लोग को ऑर्डर मिलते हुए देखने को मिल चुका है, जो कि है लगभग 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 नौ से नब्बे या फिर हज़ार करोड़ का ये ऑर्डर मिलते हुए देखने को मिल चुका है। तो काफ़ी कमाल की खबर देखने को यहाँ पे मिल रही है एंड स्टॉक वापस हम लोग को सर्किट की जो जर्नी है उसको कंटिन्यू करते हुए देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे SJVN ढाई परसेंट के आज के दिन की गिरावट देखने को मिल चुकी है। सो फिलहाल तो हम यहाँ पे कह सकते हैं इनको जो कॉम्पिटिटिव टैरिफ जो यहाँ पे चाहिए था वो यहाँ पे मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। So solar and wind hybrid project से रिलेटेड ये बातें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे दोस्तों तो रोल्स रॉयस आप सभी लोगों को पता ही है, तो उन्हीं ने T V S S C S के साथ जो उनका कॉन्ट्रैक्ट था वो उन्होंने पाँच साल के लिए और यहाँ पे क्या कर दिया है, एक्सटेंड कर दिया, मतलब दो हज़ार उनतीस तक ये कॉन्ट्रैक्ट हम लोग को कंटिन्यू होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। एंड इसी चीज़ के चलते T V S supply chain solution की बात करें, जिसी को हम लोग एस सी एस के नाम से यहाँ पे जानते हैं, अचानक से स्टॉक में एकदम से हम लोग को चार परसेंट के आसपास की तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली थी, जो बाद में साढ़े तीन परसेंट की तेज़ी यहाँ पे तब्दील यहाँ पे हो चुकी है। तो रोल्स रॉयस देखा गया तो इंडिया में काफ़ी सारे उनके कॉन्ट्रैक्ट्स हम लोग को बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। Then जैगल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो साढ़े तेरह परसेंट की दमदार तेज़ी देखने को मिल चुकी है। उसके पीछे का रीज़न है ईजी ट्रिप प्लानर के साथ की हुई पार्टनरशिप। येस, आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि जैगल ने यहाँ पे हम कह सकते हैं एग्रीमेंट यहाँ पे हो चुका है ईजी ट्रिप प्लानर एंड इसी चीज़ के चलते हम लोग को तेज़ी देखने को मिल चुकी है। विपुल ऑर्गेनिक लिमिटेड की बात करेंगे तो सर्किट बीस परसेंट का लग चुका है। उसके पीछे का रीज़न है कि सरकार के ऑन से इनको एनवायरमेंटल जो क्लियरेंस चाहिए था वो यहाँ पे मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। तो हम कह सकते हैं इनका जो अंबरनाथ में जो फैसिलिटी लगने वाली थी एक्सपांशन के लिए वो अभी यहाँ पे आगे बढ़ सकती है, कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी, हरी झंडी यहाँ पे मिल चुकी है। बात करेंगे बजाज फाइनेंस की, तो बजाज फाइनेंस में थोड़-, थोड़ी जो तेज़ी देखने को मिली थी उसके पीछे का रीज़न है हम यहाँ पे कह सकते हैं चार हज़ार दो सौ crore via non convertible debentures के थ्रू वो जो रेस करने वाले थे, इसी खबर के चलते थोड़ी बहुत तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली थी। Then अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो भारत सरकार, यस गवर्नमेंट एकदम बहुत सारी खबरें यहाँ पे लाती रहती है, प्लस इलेक्शन का टाइम है और जैसे मैंने आप लोगों को बेसिक इन्फॉर्मेशन बताई थी, याद रखना दोस्तों एक आम जनता आपके किचन में जो भी आप लोगों को चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल जाती है रसोई घर में, उन सभी के दाम आपको धीमे धीमे करके कम होते हुए देखने को आप ज़रूर मिलेंगे, ठीक है। इसमें कोई बीजेपी, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी ऐसी कोई बात नहीं होती, हर कोई पावर में आएगा तो यही चीज़ करते हैं। सो ऑब्वियसली ना, क्योंकि पावर में रहेंगे तो इसी चीज़ के चलते तो उनको यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा कि महंगाई को कम करना है। तो एक और चीज़ के ऊपर रेस्ट्रिक्शन आते हुए देखने को मिल चुका है, वो है अनियन। यस, अनियन की अगर हम बात करेंगे, प्याज की बात करेंगे, वैसे तो ऑलरेडी रेस्ट्रिक्शन था ही एक्सपोर्ट के ऊपर, तो सरकार ने एक्सपोर्ट जो BAN चल रहा था अनियन के ऊपर वो इकतीस मार्च तक कंटिन्यू यहाँ पे कर दिया है। सो इसी चीज़ का अनाउंसमेंट हम लोग को आज ही के दिन सेक्रेटरी जी ने यहाँ पे कर दिया है। वही पॉइंट मतलब कंज्यूमर अफेयर्स के जो सेक्रेटरी है उन्होंने यहाँ पे कर दिया है। तो इसी चीज़ का फ़ायदा हम लोग को डेफिनेटली एक आम आदमी को होते हुए देखने को मिलेगा। एंड कंपनीज की बात करेंगे तो Q S R, Q S R मतलब जो खाने पीने में जो प्याज का इस्तेमाल होते हैं, जैसे कि जुबिलेंट फूड वर्क्स की बात करें, Devyani food international, West life food world की बात करें, सफेरे फूड की बात करें, बारबेक्यू नेशन की बात करें, जहाँ जहाँ पे खाने में प्याज का इस्तेमाल होता है उन कंपनीज के लिए हम कह सकते हैं रॉ मटेरियल थोड़ा बहुत सस्ता हो गया, दैट्स इट. सो ये कुछ पॉइंट पता होनी चाहिए। एयरटेल की बात करेंगे, लगातार अच्छी खबरें यहाँ पे सामने आ रही है। तो लुधियाना की बात करेंगे दोस्तों तो चार नए स्टोर्स उन्होंने यहाँ पे फिलहाल तो लॉन्च यहाँ पे कर दिया, ओपन कर दिया, आप ऐसा भी यहाँ पे कह सकते हो। काफ़ी सारे स्टोर्स एयरटेल हम लोग को लगातार ओपन करते हुए देखने को मिल रहा है। स्वैन एनर्जी की बात करेंगे तो इसमें आज के दिन इतनी एनर्जी क्यों आई, तो उसके पीछे का रीज़न है चार हज़ार करोड़ वाया क्यूआईपी के चलते फंड रेज करने यहाँ पे जा रहे हैं, ऐसी खबर हम लोग को बाजार में देखने को मिली। एंड इसी चीज़ के चलते इस स्टॉक में हम लोग को ज़बरदस्त तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल चुकी थी। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे हम जरूर कह सकते हैं Akasa air. Yes, Akasa air अभी हम लोग को इंटरनेशनल ऑपरेशंस भी by the end of March और we can say by the end of this financial year start करते हुए देखने को यहाँ पे मिलेंगे। सो डेफिनेटली काफ़ी रैपिडली हम लोग को अकासा एयर लगातार बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, जो कि इंडिगो को एक काफ़ी अच्छा टक्कर रह सकता है। देन दोस्तों स्पैम कॉल तो आप लोगों को आते ही होंगे, सबसे ज़्यादा परेशानी इसी चीज़ के चलते होती रहती है। एंड एक रिपोर्ट यहाँ पे पब्लिश हुई है, सबसे ज़्यादा हाईएस्ट स्पैम कॉल किससे आते हैं, तो दोस्तों देखा गया तो बजाज फाइनेंस 40% का स्पैम कॉलिंग अगर हम लोग यहाँ पे निकाले तो बजाज फाइनेंस की ओर से यहाँ पे रहता है। देन सेकंड अगर बात करें तो HDFC life insurance का पंद्रह टक्के का शेयर देखने को यहाँ पे मिल रहा है। शेयर मतलब यहाँ पे हम कह सकते हैं HDFC bank की बात करें तो बारह परसेंट का हम लोग को स्पैम कॉलिंग उनके और क्या से आते हुए देखने को मिल जाती है। Then Kotak, ICICI इनका छोटा छोटा शेयर देखने को यहाँ पे मिल रहा है एंड बाकी बचे हुए तेईस परसेंट। सो ये कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो कि आपको थोड़ा बहुत पता है यहाँ पे होना चाहिए। आखिरी वीडियो में हम इनको कवर करते रहते हैं। गीतांजलि जेम्स तो आप सभी लोगों को पता ही होगा, ये कंपनी एक ज़माने में शेयर मार्केट में थी, अभी शेयर मार्केट में नहीं है, इसको हटाया जा चुका है। एंड कोर्ट के भी ऑर्डर यहाँ पे सामने आ चुके हैं दोस्तों कि इस कंपनी को लिक्विडेट किया जाए। तो मेहुल चौकसी आप सभी लोगों को पता है जो देश से भाग गए, फ्रॉड यहाँ पे किया था, स्कैम उन्होंने किया था, नीरव मोदी एंड बहुत ज़्यादा पॉपुलर वो चीज़ें हुई थी। सो, उसी चीज़ के चलते लिक्विडेट यहाँ पे हो जाएगी। लिक्विडेशन मतलब क्या, कंपनी के जितने भी असेट्स है सब कुछ यहाँ पे बेचा जाएगा एंड जो भी लाइबिलिटीज़ है उसको यहाँ पे पे किया जाएगा। ऑब्वियसली लाइबिलिटीज़ बहुत बड़े रहेंगे, असेट इतना सा रहेगा, तो पूरी तरीके से लाइबिलिटीज़ तो सॉर्ट आउट यहाँ पे नहीं होंगी, तो जितना मिलता है उतना तो हाथ में यहाँ पे लग जाएगा।
Then next अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे NBCC, NBCC की अगर हम बात करेंगे तो चलो 500 साढ़े पाँच सौ करोड़ के ऑर्डर इनको मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। इसी चीज़ के चलते थोड़ी बहुत तेज़ी यहाँ पे बन रही है। Then उसी के साथ साथ विबोर स्टील ट्यूब्स की अगर हम लोग बात करें, एकदम दमदार IPO, बाप रे बाप क्या लिस्टिंग यहाँ पे हुई है दोस्तों। मतलब जिनको भी यहाँ पे लगा है ये IPO, मतलब क्या बोले, चांदी प्लेटिनम गोल्ड जो बोल सकते हैं सभी कम है यहाँ पे, एकदम लॉटरी किस्मत ही खुलते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। इतने दमदार रिटर्न्स हम लोग को यहाँ पे इस IPO के थ्रू मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। ठीक है, अभी वापस बहुत सारे लोग कमेंट करेंगे सर ये तो स्कैम है, मिलता ही नहीं। अरे भाई इतने ज़्यादा भीड़ है अभी देखा गया तो आप ऐसे ही समझ लो दस करोड़ में से किसी को एक को मिलेगा, एक करोड़ में से किसी एक को मिलेगा, तो हर किसी की किस्मत के ऊपर है, ऐसा ही आप कह सकते हो। मल्टीपल अकाउंट से ही अप्लाई करना, that's the only one option. उसके बाद किस्मत, ठीक है, अभी वो भी टेक्निक हर कोई इस्तेमाल यहाँ पे कर ही लेता है, कोई बड़ी डील नहीं रही। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो पासपोर्ट, यस पासपोर्ट से रिलेटेड एक डेटा सामने आ चुका है कि देखा गया तो दुनिया में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट पासपोर्ट अभी किसका देखने को यहाँ पे मिल रहा है, तो हम कह सकते हैं नंबर वन पे फिलहाल फ्रांस देखने को यहाँ पे मिल रहा है, जिस चीज़ के चलते आप वीज़ा फ्री एंट्री यहाँ पे कर सकते हो। दोस्तों आपको बताइए अगर किसी देश में अगर आपको जाना है वहाँ का वीज़ा लगता है, अगर आपके पास फ्रांस का पासपोर्ट अगर रहेगा तो आपको 194 नेशंस में बिना वीज़ा के एंट्री मिल जाएगी, इतना स्ट्रॉन्ग वो पासपोर्ट है। इसी लिस्ट में अगर देखा गया टॉप टेन की लिस्ट में जर्मनी है, इटली है, जापान है, सिंगापुर है, स्पेन भी है। अगर हम हमारे भारत देश की बात करें तो हमारे भारत देश का नंबर भाई बहुत पीछे, एट्टीएथ नंबर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो कोटक महिंद्रा बैंक, कोटक महिंद्रा बैंक भी अगर देखा गया तो HDFC BANK का ही जुड़वा भाई आप बोल सकते हो। पाँच साल में 42% के रिटर्न्स बिल्कुल फ्लैट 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 और फ्लैट ही परफॉर्मेंस। सो कोटक महिंद्रा बैंक में आज के दिन जो तेज़ी देखने को मिली उसके पीछे का रीज़न है, एक खबर सामने आ रही है कि टॉप मैनेजमेंट में हम लोग को बड़ा बदलाव होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। एक नई व्यक्ति की हम लोग को एंट्री होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। इसी चीज़ के चलते थोड़ा सा एक्साइटमेंट है, जिस चीज़ के चलते कोटक महिंद्रा बैंक के शेयर में हम लोग को मतलब रोते हुए शेयर में दो परसेंट की तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली थी। नेक्स्ट अगर बात करेंगे Whirlpool of India, yes Whirlpool of India विदेशी कंपनी आपको पता ही है, इंडिया में भी लिस्टेड है। कल के दिन खबर देखने को मिली थी कि 24% जो स्टेक है प्रमोटर वो अपना पूरी तरीके से यहाँ पे बेचेंगे via block deal, bulk deal, आप जैसा चाहो कह सकते हो। इसी चीज़ के चलते शुरुआत में ही गैप डाउन देखने को मिला, फिर थोड़ी सी तेजी एंड आखिरी क्षण में तो और एक ज़बरदस्त हम लोग को बड़ा गिरावट देखने को मिला। मतलब वही माल यहाँ पे बेचा होगा या फिर बेचने की प्लानिंग चल रही है, हम कह सकते हैं बहुत बड़ा लगभग 3700 करोड़ का माल है वो यहाँ पे बेच रहे। मा-, माल बेच रहे मतलब ये नहीं कि भाई कंपनी खराब हो गई या फिर पब्लिक के गले में माल उतारे, नहीं, ब्लॉक डील ब्लॉक डील होते हुए देखने को मिले। हाँ, बट जिस भाव के ऊपर ये डीलिंग होगी तो यूजुअली डिस्काउंट के ऊपर होती है, इसी चीज़ के चलते गिरावट देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। Paytm की बात करेंगे तो सर्किट जारी रहेगा, आपको पता ही है ईडी के इंक्वायरी में इन्वेस्टिगेशन में कुछ भी यहाँ पे पाया नहीं गया, ऐसा रिपोर्ट के जरिए खबर आया है। तो एक हम कह सकते हैं कि भाई इतना मार यहाँ पे खा ही लिया है, आ, मतलब आप बोल सकते हो कि 80 रन पे आठ विकेट जा चुके हैं, अभी आखिरी प्लेयर थोड़ा थोड़ा स्कोर कर रहे हैं, बस वैसा ही कुछ कहानी देखने को मिल रही है। ऐसा मत सोच लेना कि भाई जाके सीधा 400 का टारगेट ही अचीव कर लेंगे और यहाँ पे बैठ जाएंगे, ठीक है। उसके लिए उनका बिजनेस अच्छा होना चाहिए जो कि अभी ऑलरेडी उड़ चुका है। जी एंटरटेनमेंट की बात करेंगे, काफ़ी एंटरटेन कर रहे हैं शेयर मार्केट में भी, आप देख सकते हैं साढ़े छः परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी है। इसके पीछे का रीज़न था कि खबर सामने आ गई रिपोर्ट के जरिए कि शायद से जी एंड सोनी के बीच में वापस यहाँ पे बातचीत हो सकती है। बट उसके बाद दोस्तों एक और खबर सामने आ गई कि भाई ये फेक है करके जी एंटरटेनमेंट में इस प्रकार की जो रिपोर्ट थी कि वापस ये मर्जर की बातचीत यहाँ पे करेंगे, जीवित हो रहा है करके, इसको डिनाई कर दिया। मतलब चलिए वापस अभी स्टॉक में हम लोग को गिरावट होते हुए देखने को मिल सकती है। इस प्रकार के बहुत बड़े लेवल का खेल यहाँ पे इन कंपनीज में चल रहा है। Zomato की बात करें, काफ़ी अच्छे नंबर, लगातार तेजी यहाँ पे डिजर्व करता है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है, मैनेजमेंट की स्ट्रॉन्ग कमेंट्री, ब्लिंकिट भी Zomato से भी बड़ा बन जाएगा आने वाले दस साल में in the terms of growth, ये भी पॉइंट उन्होंने सामने यहाँ पे रखा हुआ है। एंड क्वार्टर वन में भी अगर देखा गया तो कंपनी का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहेगा। ब्लिंकिट का E B I T D A की अगर बात करें तो वो भी ब्रेक इवन पे पहुंच जाएंगे। कल के दिन इसी के ऊपर मैंने वीडियो भी यहाँ पे बनाया था, आप चाहो तो उसको भी रेफर कर सकते हो। Bitcoin की बात करेंगे, fifty one thousand dollar plus चलते हुए फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड एफ एस डी एस की बात करेंगे तो डी एस ने तो चौदह सौ करोड़ से ज़्यादा का माल खरीदा, आप पंद्रह सौ भी कह सकते हैं। एफ एस की बात करें तो तेरह सौ करोड़ से ज़्यादा का माल उन्होंने बेचा है। सो ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय।